मारुति सुजुकी ने एस्प्रेसो हैचबैक के नए 2022 सीएनजी संस्करण को लॉन्च कर दिया है। 2022 एस्प्रेसो S-CNG को दो वेरिएंट एलएक्सआई और वीएक्सआई में उतारा गया है। एलएक्सआई S-CNG की कीमत पाँच दशमलव नौ शून्य लाख रुपए और वीएक्सआई S-CNG की कीमत छः दस लाख रुपए एक्स शोरूम रखी गई है। डिजाइन और फीचर्स के मामले में नई एस्प्रेसो S-CNG में को कोई बदलाव नहीं है। हालाँकि कंपनी ने डुअल जेट इंजन को सीएनजी से चलने के लिए अपडेट कर दिया है। नई एस्प्रेसो सीएनजी का एक शून्य डुअल जेट इंजन 5500 आरपीएम पर छियासठ बीएचपी का पावर और 3500 आरपीएम पर नवासी एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। हालाँकि सीएनजी से चलने पर पावर घटकर छप्पन दशमलव पाँच नौ बीएचपी और टॉर्क बयासी दशमलव एक एनएम रह जाता है। पेट्रोल मॉडल के लिए पाँच स्पीड मैनुअल के साथ पाँच स्पीड एएमटी गियरबॉक्स का भी विकल्प मिलता है, जबकि सीएनजी वेरिएंट के लिए केवल मैनुअल गियरबॉक्स ही उपलब्ध है। कंपनी का दावा है कि सीएनजी वेरिएंट बत्तीस दशमलव सात तीन किमी किलो सीएनजी की माइलेज देने में सक्षम है। मारुति एस्प्रेसो पेट्रोल वेरिएंट की कीमत चार दशमलव दो पाँच लाख रुपए से शुरू होकर टॉप वेरिएंट के लिए छह दशमलव एक शून्य लाख रुपए एक्स शोरूम तक जाती है। कार बाजार में मारुति एस्प्रेसो का मुकाबला रेनॉल्ट क्विड और टाटा पंच से है। फीचर्स की बात करें तो मारुति सुजुकी एस्प्रेसो में सात इंच टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ Apple CarPlay, Android Auto, digital instrument cluster, front power window और कीलेस एंट्री जैसे फीचर्स मिलते हैं। सेफ्टी के मामले में यह car dual airbag, rear parking sensor, speed alert, EBD ABS और फ्रंट सीट बेल्ट रिमाइंडर जैसे स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स के साथ आती है। त्योहारी सीजन में अपनी बिक्री में सुधार करते हुए कंपनी ने घरेलू बाजार में एक लाख तीन हजार नौ सौ बारह यूनिट पैसेंजर वाहनों की बिक्री की है। मारुति की इतनी जबरदस्त बिक्री की वजह कंपनी की नई कारें हैं। कंपनी ने नई बलेनो और सेलेरियो से शुरुआत करते हुए पिछले कुछ महीनों में ऑल्टो और ब्रेजा के फेसलिफ्ट मॉडलों को लॉन्च किया है।